नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का government education में। तो दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट देखने को मिल रही है। जिन लोगों ने ग्रुप फोर भर्ती 2023 की परीक्षा दी थी और उनकी वेटिंग है या कई विभागों में जो है वो ज्वाइनिंग ही नहीं हुई है और बहुत से विभागों में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी अभी तरीके से पूरी नहीं देखने को मिला है। यहाँ पर आप देख सकते हो, क्योंकि यह भर्ती जो है वो 2023 में की गई थी और 2024 भी पूरा निकलने वाला हुआ, ठीक है। इसका एग्ज़ाम जो हुआ था वो जुलाई में हुआ था। जुलाई से आप समझ सकते हो ये 2024 का जुलाई निकल गया और आप समझ सकते हो कि अक्टूबर चल रहा है, देन नवंबर, दिसंबर, तो आप समझ सकते हो कि इसकी वैधता जो है वो, इस भर्ती की वैधता जो है वो चार माह बाद जो है वो ख़त्म की जाएगी। और व्यापम में 2024 में ग्रुप फोर की भर्तियों का जो है वो कैलेंडर जारी किया गया, तो जाहिर सी बात है 2024 में नई भर्तियां देखने को मिलेंगी। फ़िलहाल तो उसका अभी नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिला है, क्योंकि उसका एग्ज़ाम जो डिसाइड किया गया था ESB के द्वारा सितंबर में किया गया था 2024 की भर्तियों का, लेकिन अभी तक उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है और 2023 की अभी भर्तियां पूरी तरीके से क्लियर ही नहीं हुई हैं। यहाँ पर ग्रंथपाल में जो है वो पदों पर चयनित अभ्यर्थियों ने ज्वाइनिंग ही नहीं की है, वेटिंग क्लियर नहीं की गई डीपीआई के द्वारा। तो ये डीपीआई जो है उसी के अंदर जो है वो वेटिंग क्लियर हो गया, जितने भी विभाग में क्या कैसा चल रहा है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये सब जो है वो देखने को मिलता है और चार माह बाद जो है वो ख़त्म हो जाएगी वैधता, ठीक है। नई भर्ती आई तो जाहिर सी बात है दो हज़ार तेईस में जो भर्तियां हैं उस पर मुसीबत बढ़ जाएंगी, वेटिंग क्लियर की वैधता ही ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि नई भर्ती जो है वो सितंबर माह में निकालनी थी, लेकिन जल्द ही जो है वो भर्तियाँ आने वाली हैं। तो अब आप देखिए यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत जो है वो ग्रंथपाल की भर्ती पूरी नहीं हो पा रही है, इसको लेकर उम्मीदवार परेशान हैं। मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल द्वारा कराई गई समूह फोर संयुक्त भर्ती परीक्षा के तहत निकाले गए ग्रंथपाल के सभी पदों पर अब तक नहीं भर सका है, ठीक है। इस भर्ती का जो है वो पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह जुलाई 2023 में जो है वो हुई थी और परिणाम जो है वो 26 में आया था, 26 फरवरी 2024 में, ठीक है। उसके बाद जो है वो लोक शिक्षण संचालनालय यानी डीपीआई ने इसके लिए काउंसलिंग कराई, लेकिन सभी पदों पर उम्मीदवारों ने ज्वाइनिंग नहीं की है। ज्वाइनिंग ऐसे भी देखिए और विभागों में जो है वो आपको जहां पर उनकी वेटिंग होगी मान लो, तो वहां पर उनकी क्लियर हो गई होगी, तो वो वहां पर जो है वो उन्होंने पोस्टिंग ले ली होगी, वहां पर ज्वाइनिंग कर ली होगी, तो ये छोड़ दी हैं, क्योंकि एक विद्यार्थी की जो वेटिंग होती है वो कई विभागों में देखने को मिलती है, कई डिपार्टमेंट में जो है उसकी वेटिंग रहती है, किसी की एक में, किसी की दो में, तो जाहिर सी बात है वो जगह तो एक ही चूज़ करेगा और एक ही जगह ज्वाइनिंग लेगा।
तो बाकी की जो भर्तियां हैं, बाकी की जो वेटिंग है वो क्लियर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो है वो कुछ भी देखने को नहीं मिला। अगले चार माह में वेटिंग लिस्ट की वैधता भी जो है वो ख़त्म होने वाली है, लेकिन सरकार हो गया, डीपीआई हो गया, इनकी तरफ से ना तो कोई जवाब देखने को मिलता है। विद्यार्थी इतनी मेहनत करने के बाद, आप समझिए कि वैसे तो वैकेंसी निकल ही नहीं रही है मध्य प्रदेश में, और अगर निकलती हैं तो ये चीज़ें जो है वो देखने को मिलती हैं, जिसमें विद्यार्थियों के भविष्य के साथ जो है वो खिलवाड़ किया जा रहा है। उम्मीदवारों का कहना है विभिन्न विभागों में जो मेरिट है आए हैं, चयनित उम्मीदवारों और वेटिंग में शामिल उम्मीदवारों की काउंसलिंग में शामिल करने के लिए एक साथ सत्यापन कराया। मेरिट होल्डर ने ज्वाइनिंग नहीं किया तो वेटिंग क्लियर जो है वो की जा रही, लेकिन डीपीआई द्वारा ऐसा नहीं किया गया। बताया गया है कि ग्रंथपाल में 73 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई, इसमें से करीब 27 उम्मीदवारों ने ही ज्वाइनिंग की है। तो आप समझ सकते हो लगभग जो है वो 30 उम्मीदवारों ने ज्वाइनिंग की है और बाकी के जो है वो चालीस चालीस पोस्ट तो जो है वो खाली ही चले गए हैं, आप समझ सकते हो। तो ज्ञापन दिया है इसके संबंध में लोगों ने, जिसने जिसमें कहा है कि अभी तक वेटिंग लिस्ट में शामिल उम्मीदवारों को नियुक्ति देने के लिए कोई कार्रवाई नहीं की गई है, जबकि अभी भी 46 पद जो है वो खाली हैं। आरक्षण विवाद के कारण होल्ड किए गए 9 पदों को हटा दिया जाए तो बाकी के जो है वो सैंतीस पद बचते हैं। उम्मीदवारों का कहना है कि वेटिंग लिस्ट एक साल के लिए ही मान्य होती हैं, चार माह बाद इसकी जो है वो वैधता जो है वो ख़त्म हो जाएगी। ओके, ख़त्म हो जाएगी। तो पात्रता परीक्षा के लिए जो है आवेदन शुरू किए गए थे। अब ये 2024 का जो है वो दिया गया है इनके द्वारा, ठीक है। तो अब ये सवाल उठता है कि डीपीआई जो है वो क्या वेटिंग क्लियर करेगी नहीं करेगी, ये स्टूडेंट के ऊपर ही डिपेंड करता है। और मैं अपील करना चाहूँगा कि जितने भी लोगों की वेटिंग है वो सभी के सभी जो है वो डीपीआई में जाएं, सभी एक साथ मिल के जो है वो आप जाओगे तो आपकी बात सुनी जाएगी। आप सोचो कि घर बैठे जो है वो कुछ हो जाए तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, उनका कुछ नहीं जा रहा है। आपने जितनी मेहनत की है विद्यार्थी होने, तो आपको ही आगे आना पड़ेगा, क्योंकि आपको भी पता है मध्य प्रदेश में भर्तियों का क्या हाल है। जुमले पे जुमले सरकार देती है, सैलरी पूरी नहीं देती है। मामा कैबिनेट मिनिस्ट्री बन गए सेंट्रल में, लेकिन मध्य प्रदेश में कहा था कि पहले साल सत्तर परसेंट सैलरी दी जाएगी और उसके अगले साल जो है वो हंड्रेड परसेंट सैलरी जाएगी, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी कहीं भी देखने को नहीं मिला है। मामा के बतौले जो है वो हमेशा ही देखने को मिले हैं। अभी कुछ ही दिन पहले जो है वो आ, शायद जो है वो अन्य राज्य में जो है वो वहाँ पर रैली करते हैं और वहाँ पर बोलते हैं आपको करो लाखों में जो है वो नौकरी दी जाएंगी। मध्य प्रदेश संभाला नहीं जा रहा है। मध्य प्रदेश में ना तो एसआई की भर्तियाँ देखने को मिली, 2017 के बाद से कोई भर्तियाँ देखने को नहीं मिली। पद निकाले जाते हैं तो इतने कम पद निकाले जाते हैं कि उसमें भी घोटाले देखने को मिलते हैं, हर भर्ती में घोटाले देखने को मिलते हैं, चाहे वो कोई भी भर्ती हो। ESB के द्वारा अगर कराई जाती है, फीस इतनी लेते हैं, लेकिन सेंटर उनके देखो, जब आप एग्ज़ाम देने जाते हो तो सेंटर ऐसे लगते हैं जैसे कि यहाँ पर ना तो कोई सिक्योरिटी देखने को मिल रही है, कहीं भी कोई भी घोटाला कर सकता है, ऐसे तो सेंटर देखने को मिले हैं। ब्लैक लिस्टेड कंपनियों से जो है वो एग्ज़ाम कराते हैं ESB। तो ये सब जो है वो मध्य प्रदेश में देखने को मिल रहा है। और भाई विभागों का तो वेटिंग क्लियर के नाम पर जो है वो बस टाला जाता है। ये वेटिंग क्लियर नहीं हुई तो अगले भर्तियों में जो है वो जोड़ देंगे और बोल देंगे कि ये लो फिर से हमने भर्तियाँ निकाली हैं। भाई ये पुरानी भर्तियों को आप जल्दी क्लियर करोगे, नई भर्तियाँ तो जो है वो तभी तो आएंगी। आप पुरानी भर्तियों को ही सीट नई भर्ती में काउंट कर दोगे तो वो नई भर्ती थोड़ी ना है। आप तो जो है वो पुरानी भर्तियों को क्लियर ना करके नई भर्ती में जोड़ के जो है वो फिर से आप पैसा ले रहे हो पूरे। वन नेशन वन इलेक्शन की बात की जाती है, लेकिन एक फ़ीस की बात नहीं की जाती है कि एक बार फ़ीस तो सारे एग्ज़ाम दे दो, इसकी कोई बात नहीं करता है। बस सरकार को पैसा दे जाओ। एसएससी हो गया, अन्य जो एग्ज़ाम होते कराए जाते हैं सेंट्रल लेवल में, एसएससी सौ रुपये फ़ीस लेता है, लेकिन मध्य प्रदेश में इतनी फ़ीस लेने के बाद भी घटिया कंपनियों को टेंडर दिया जाता है एग्ज़ाम कराने के लिए, जबकि एसएससी सौ रुपये फ़ीस लेता है। टीसीएस जैसी कंपनियां अच्छे से रेपुटेटेड कंपनियां हैं, जिनके आप सेंटर आप देखिए अच्छे हैं, वहाँ पर सिक्योरिटी हो गया, हर चीज़ जो है वो वहाँ पर देखने को मिलती है अच्छी सी। और लेकिन मध्य प्रदेश में ओबीसी की या कैटेगरी वाइज या अन्य कैटेगरी वाइज अनरिजर्व की बात की जाए तो पाँच सौ ढाई सौ रुपये लेते हैं। और एग्ज़ाम सेंटर की बात की जाए तो जो आपने एग्ज़ाम सेंटर भरा भी नहीं है फॉर्म में, वहाँ तक जो है वो आपको भेज दिया जाता है। ये चल रहा है मध्य प्रदेश में मनमानी ESB की। तो आप लोग जब तक कुछ नहीं बोलोगे, आप सोचो कि घर बैठे ही जो है वो सब कुछ हो जाए, वेटिंग क्लियर हो जाए, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आप सभी को साथ में जो है वो जाना चाहिए और इसके खिलाफ जो है वो आवाज़ उठाना चाहिए, ओके। वरना यही भर्तियां जो है वो आपको आगे जो है वो काउंट हो जाएंगी, आगे अगली भर्तियों में जो है वो जोड़ दी जाएंगी, ओके। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और आप लोग जो है वो सभी एकजुट हो जाइए, क्योंकि आपके भविष्य का सवाल है। आपने इतनी मेहनत की है, बस थोड़ा सा एक कदम और है और आपको जो है वो जॉब मिल सकती है अच्छे से, और आपकी वेटिंग क्लियर हो जाएगी तो जाहिर सी बात है आपके पास जॉब होगी और आपको जो है अच्छी लाइफ जो है वो अपनी देखने को मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।